इस सेल में आईफोन खरीदा जा सकता है क्योंकि तीन या चार iphones का प्राइस इस सेल में कम किया जाएगा। अगर आप आईफोन ही खरीदना चाहते हैं तो बेस्ट होगा। तीस हज़ार के ऊपर के रेंज में ही आपको जो भी iphones मिलेगा। कितना प्राइस होने वाला है सारी डिटेल मैं बताने जा रहा हूँ आगे वीडियो में। अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हैं और तीस हज़ार के आसपास या चालीस हज़ार के आसपास के रेंज में कोई अच्छा मोबाइल खरीदने के लिए सोच रहे हैं और देख रहे हैं कि iphones भी इस रेंज में मिल रहा है तो आईफोन क्यों ना खरीदें, तो बहुत ही सोच समझ के आपको खरीदना पड़ेगा क्योंकि आईफोन अगर खरीदिएगा एंड्रॉयड से आईफोन पे शिफ्ट होइएगा तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होगी। क्या क्या प्रॉब्लम होगी वो पॉइंट टू पॉइंट में बता देता हूँ। के iphones में भी बहुत सारा देखने को मिल जाए, बहुत पुराना मॉडल जो है वो ख़रीदने के लायक नहीं रहता है। अगर आप एक साल यूज़ कीजिएगा तो बैटरी ड्रॉप और दूसरी प्रॉब्लम होने लगे। अगर आप क्रिएटर हैं, कोई भी वीडियोग्राफी करते हैं तो आपके लिए आप ज़रूरी है क्योंकि उसका रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा ज़बरदस्त मिलता है, उसके टक्कर में कोई भी कैमरा नहीं मिलेगा। तो कैमरा के पर्पज़ से बेस्ट होगा, सिक्योरिटी के पर्पज़ से भी बेस्ट होगा। जितना सिक्योर iphones है उतना सिक्योर एंड्रॉयड नहीं है। एंड्रॉयड पे प्ले स्टोर मिलता है गूगल का, उस तरह से iphones में प्ले स्टोर नहीं मिलेगा। एप्पल का अपना ही स्टोर है, ब्राउजिंग के लिए एप्पल का अपना ही सफारी ब्राउज़र है, उसी से ब्राउजिंग कर सकते हैं। अननोन सोर्स से कोई भी एप्लीकेशन यूज़ नहीं कर सकते हैं, ना ही इंस्टॉल कर सकते हैं। कोई भी पार्ट अगर ख़राब हुआ iphones का तो पार्ट्स का भी कॉस्ट पड़ेगा और सर्विस चार्ज भी ज़्यादा लिया जाएगा। लोकल में अगर चाहिएगा कि लोकल में आपका आईफोन ठीक हो जाए तो ये असंभव बात है, लोकल में I think ही ठीक हो। ये सब छोटी छोटी प्रॉब्लम हो सकती है। iPhone 12, iPhone 13 और 14, 15 देखिएगा तो इसमें थोड़ी बहुत चिपसेट का अंतर देखने को मिलेगा। आपको लग रहा है कि iPhone 12 खरीदे, नहीं इससे अच्छा iPhone 13 खरीदे, तो मेरे ख्याल से नहीं, iPhone 12 ही खरीदिए, ठीक ठाक चलेगा, कुछ दिक्कत नहीं होगी। और iPhone 12 की मैं प्राइस की बात करूं तो ये कहा जा रहा है बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया इसका सेल में प्राइस रहेगा। तो ये जो प्राइस जोड़ा गया है तो आपको बता दें कि तीन हज़ार बैंक ऑफर और तीन हज़ार एक्सचेंज ऑफर घटा करके ये जोड़ा गया है। आप 6000 ऑफर का लाभ उठा पाएंगे तो बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में आपको मिल जाएगा, नहीं तो अड़तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया आपको पे करना पड़ेगा iPhone 12 के लिए। उसके बाद iPhone 14 अगर खरीदना चाहते हैं तो देखने वाली बात होगी कि iPhone 14 का प्राइस कितना रखा जाता है। लिंक जो है सबका डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो आप चेकआउट कर सकते हैं कि कितना प्राइस है वीसेल में।